Business intelligence का practical कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 6 है, apply the what if analysis for data visualization and design and generate necessary report based on the data warehouse data. तो ये हम लोग करेंगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में। सो लेट्स स्टार्ट। ये ओपन कर दिया मैंने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि what if analysis होता क्या है। तो ये क्या होता है, it is the process of changing the value in cell to see how those changes will affect the outcome of formula on the worksheet. मतलब अगर एक सेल पे मैं चेंजेस करती हूँ तो वो कैसे दूसरे सेल पे इफेक्ट होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, what if analysis. It allow you to try out different values for formula. Three kinds of what if analysis tool, कौन कौन से टूल्स हैं यहाँ पे, एक है goal seek, data table and then scenario manager. Scenario and data table take set of input value and determine possible result. और goal seek क्या होता है, if you know the result that you want from a formula but you are not sure what input value the formula require to get that result, you can use the goal seek feature. हम लोग goal seek फीचर यूज कर सकते हैं, data table फीचर यूज कर सकते हैं। data table कब यूज करोगे, if you have a formula that use one और टू वेरिएबल और multiple formulas that all use one common variable, you can use a data table to see all the outcome in one place. Scenario manager हम लोग कब यूज करेंगे, it is a set of value that Excel save and can substitute automatically in cell on a worksheet. You can create and save different group of values on a worksheet and then switch to any of these new scenario to view different result. तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, ये तीनों टूल यूज करेंगे, समझ में आ जाएगा तुम लोगों को कि क्या है ये। यहाँ पे सेल में मैंने लिखा है product rice quantity kilogram price, ठीक है। ये है अपने पास, अपने को टोटल फाइंड आउट करना है तो ऑब्वियसली फॉर्मूला है हम लोग का इक्वल टू, इसको और प्राइस को, क्वांटिटी और प्राइस को मैं मल्टीप्लाई करूँगी तो मुझे क्या मिल जाएगा, टोटल मिल जाएगा ना। ये हो गया हम लोगों का सिंपल फॉर्मूला। तो फर्स्ट हम लोग देखेंगे change quantity to achieve 6000। अगर ये टोटल 6000 आता है तो क्वांटिटी कितना रहना चाहिए, तो उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे goal seek ऑप्शन। क्या यूज़ करेंगे, goal seek ऑप्शन। अभी देखो यहाँ पे मैं अगर चेंजेस करती हूँ, कुछ, कुछ भी चेंजेस करती हूँ तो टोटल में ऑटोमेटिकली चेंजेस होगा, ये देखो। लेकिन अगर मैं टोटल में चेंजेस करती हूँ, सपोज मैंने यहाँ पे ये चेंजेस किया तो उसका इफेक्ट क्वांटिटी और प्राइस पे पड़ेगा क्या, नहीं, कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा। तो यहाँ पे तो हम लोगों ने फॉर्मूला यूज़ किया है। अभी मैं क्या सीन बता रही हूँ कि टोटल अगर आपका 6000 है तो क्वांटिटी क्या होगी, तो इसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, what if analysis use करेंगे और उसमें हम लोग यूज़ करेंगे goal seek ऑप्शन।
तो यहाँ डेटा टैब है, उस पर हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पे है what if analysis, उस पर क्लिक करेंगे। अब सेकेंड ऑप्शन जो है goal seek, उस पर क्लिक करेंगे। ये आगे हम लोग goal seek, वैल्यू किसका करना है, ये टोटल का ना, तो टोटल के सेल का नाम क्या है, ई एट। तो यहाँ पे मैं लिखूंगी ई एट, क्योंकि देखो ये जो सेल है इसका नाम क्या है, ई एट, और उसको हम लोगों को क्या करना है, सिक्स थाउजेंड। कौन सा सेल चेंज होगा तो ये वाला सेल है ना, कौन सा है ये हम लोगों का राई, ये क्वांटिटी वाला ई फाइव, ये हो गया। अब हम लोग यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे, ये देखो आ गया। टोटल जब सिक्स थाउजेंड रहेगा तो आपका क्वांटिटी क्या हो जाएगा, eighty five point seven one four three. तो ये था हम लोगों का goal seek ऑप्शन। मैंने कैंसिल कर दिया, मैं फिर से बता रही हूँ आपको। हम लोगों को क्या करना है, what if analysis पे जाना है, goal seek पे जाना है, सेट सेल, कौन सा हम लोगों को सेल सेट करना है, यहाँ पे ये ई एट, तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ ई एट, और वैल्यू क्या रहना चाहिए हम लोगों को सिक्स थाउजेंड। और उसके बाद ये जो क्वांटिटी है ना इसका सेल, इसका सेल का नाम क्या है, ई फाइव ना। तो यहाँ पे आप क्या करो, कर्सर यहाँ पे मैंने क्लिक किया और इस पे क्लिक करो, ये देखो, फिर ओके पे क्लिक करो तो ये ऑटोमेटिकली आ गया। ओके पे क्लिक करूंगी तो ये रहेगा वैसे ही। नेक्स्ट हम लोगों को क्या करना है कि to change price to achieve six thousand, price हम लोगों को क्या करना है, चेंज करना है टू अचीव सिक्स थाउजेंड। टोटल हम लोगों का सिक्स थाउजेंड ही रहना चाहिए, तो प्राइस क्या रहेगी फिर, how much price will be required. तो फिर से हम लोग क्या करेंगे, goal seek ऑप्शन यूज करेंगे। जाएंगे हम लोग यहाँ पे what if analysis पे, goal seek पे, और सेट सेल कौन सा करेंगे हम लोग, यहाँ पे E eight, E eight set है यहाँ पे। वैल्यू क्या देना है हम लोगों को, सिक्स थाउजेंड। टोटल का वैल्यू क्या रहेगा, सिक्स थाउजेंड, और प्राइस का क्या रहेगा ये अपने को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो प्राइस को यहाँ पे सेलेक्ट कर लो, ओके करो, ये देखो आ गया। ये मैं ओके पे क्लिक करती हूँ। सेकेंड हम लोग क्या करेंगे, data table ऑप्शन देखेंगे, generate data table using quantity. तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ये देखो यहाँ पे मैंने लिखा है क्वांटिटी और यहाँ पे कोई भी रैंडम क्वांटिटी मैंने दे दिया है। अभी यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे जो कुछ भी नहीं लिखा है ना मैंने, यहाँ पे क्या करूँगी, ये वाले सेल में इक्वल और ये फॉर्मूला मैं यूज़ कर देती हूँ और यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट कर, ये फॉर्मूला हो गया क्वांटिटी इंटू प्राइस, ये हो गया हम लोगों का आ गया। अब मैं क्या करूँगी, ये देखो इतना मैं सेलेक्ट करूँगी, ये इतना सेलेक्ट करने के बाद what if analysis पे जाओगे आप, data table पे जाओगे, यहाँ पे कॉलम इनपुट सेल पे ये सेलेक्ट करोगे, क्वांटिटी वाला ये जो सेल है ना इस पे सेलेक्ट करोगे, ओके पे क्लिक करोगे तो ये देखो ऑटोमेटिकली ये टोटल प्राइस, ये जो हम लोगों ने क्वांटिटी एंटर की है ना, ऑटोमेटिकली इसका आ गया है, मुझे इसको कैलकुलेट करना नहीं पड़ा है। तो ये हो गया हम लोग का data table कॉलम के लिए ना। अभी हम लोग प्राइस के लिए भी करते हैं। अब मैं प्राइस के लिए करती हूँ, इसमें हम लोग रो का देखेंगे तो कोई भी रैंडम प्राइस मैं डाल देती हूँ यहाँ पे। ये जो सेल है इस पर मैं क्या करती हूँ, फॉर्मूला यूज़ कर देती हूँ, इक्वल टू ये क्वांटिटी इनटू ये प्राइस है ना, एंटर। ये हो गया। अभी आप क्या करो, इतना सेलेक्ट करो, ये देखो इतना सेलेक्ट करो। इतना सेलेक्ट करने के बाद what if analysis पे जाओ, data table पे जाओ। अब रो इनपुट सेल, हाँ रो इनपुट सेल क्या करोगे, कौन सा सेलेक्ट करोगे, ये प्राइस, ये प्राइस का एंड then okay. ये देखो आ गया। तो ये क्या हो गया, हम लोग का data table बन गया ऑटोमेटिकली। हम लोगों ने एक ही बार फॉर्मूला यूज़ किया और ये तो ये हम लोगों का data table हो गया। ये जो है ना इतना इतना प्राइस है और इतना क्या है क्वांटिटी है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे जो ये सेल है ना इसमें मैं क्या करती हूँ, टोटल, टोटल देती हूँ इक्वल टू ये क्वांटिटी इनटू प्राइस। हाँ अभी देखो हम लोगों को यहाँ पे ऑटोमेटिकली टोटल आना चाहिए। ये जो इतना सेल है ना इसमें क्या आना चाहिए, ऑटोमेटिकली टोटल आना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, इतना सेलेक्ट करेंगे, ये सेलेक्ट हो गया। What if analysis में जाएँगे, data table में जाएँगे। अब रो इनपुट सेल क्या है मेरा, प्राइस है ना, रो इनपुट सेल प्राइस है। तो ये जो ये इधर का है ना सेल, वो सेलेक्ट करो। कॉलम इनपुट सेल कौन सा है, ये कॉलम है ना, तो उसका वो क्या है, क्वांटिटी, क्वांटिटी पे सेलेक्ट करो, ओके पे क्लिक करो। ये देखो ऑटोमेटिकली ये जो इतना आ गया वो क्या हो गया, टोटल हो गया। तो हम लोगों ने क्या किया, ये प्राइस इतना दिया, क्वांटिटी इतना दिया, हम लोगों ने टोटल यहाँ बता दिया और ये जो टोटल है ऑटोमेटिकली आ गया है। ये यूज है data table का। Now we will see scenario manager. तो ये हम लोगों ने सेलेक्ट कर दिया क्वांटिटी और प्राइस का सेल। What if analysis पे जाएँगे, senerio manager पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर देती हूँ मैं। सिनारियो का नेम आप कुछ भी दे सकते हो। तो सिनारियो का नेम दे दिया मैंने सपोज ए बी सी, और कमेंट में जो भी आपको कमेंट देना है आप वो कमेंट दे दो। और यहाँ पे जो लिखा है ना चेंजिंग सेल, चेंजिंग सेल क्या है हम लोगों का ई फाइव और ई सिक्स, ये ऑटोमेटिकली लिखा है क्योंकि मैंने पहले ही सेलेक्ट किया था ना, ये देखो, ठीक है। फिर उसके बाद आप क्या करो, यहाँ पे ओके पे क्लिक करो। अब ये क्या पूछ रहा है आपको, add value for each of the changing cell. अगर आपको ऐड करना है वैल्यू तो आप यहाँ पे ऐड करो, नहीं तो ओके पे क्लिक करो। तो सपोज मैं यहाँ पे ऐड करती हूँ, यहाँ पे मैं, अम, जो हम लोगों का क्वांटिटी है उसको मैं सपोज चेंज कर देती हूँ सेवेंटी फाइव, और यहाँ पे मैं प्राइस में चेंजेस कर देती हूँ सेवेंटी एट, और यहाँ पे मैं ओके कर देती हूँ। तो ये हो गया हम लोगों का। अभी मैं शो पे क्लिक करूँगी तो ये देखो आपको दिखाएगा, जो मैंने चेंजेस किया ना वो आपको दिखाएगा। तो आप ऐसे सिनारियो क्या कर सकते हो, क्रिएट कर सकते हो, तो वो चेंज हो जाएगा। जब ये चेंज होगा तो टोटल का भी ये चेंज हो जाएगा। ये What if analysis में जाके senerio manager पे जब क्लिक करते हो तो देखो ये आपको सिनारियो दिखाएगा। एडिट पे क्लिक करोगे तो एडिट कर सकते हो, जो भी आपको एडिट करना है। हम लोग what if analysis practical number 6। Thank you.